गाइस, मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं Learn Investment. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इलेक्ट्रॉनिक्स मार्ट इंडिया के बारे में। ये स्टॉक के बारे में भी हम एनालिसिस करेंगे, थोड़ा सा समझेंगे, ठीक है। तो उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इलेक्ट्रॉनिक्स मार्ट के ऊपर मैं पहले एक वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप जाके देख सकते हैं। दो महीने पहले मैंने उस पर वीडियो बनाया था, तब वो अस्सी रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था। हमने उस पर तेईस से चौबीस परसेंट का टारगेट बनाया था, ऑल टाइम हाई का जो भी इसका प्राइस था वहाँ तक का हमने इस पर टारगेट बनाया था और वो टारगेट हमें बहुत जल्दी अचीव हो गया था। उसके बाद मैं वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि मैं बिजी हो गया था अपने काम में। पर मैं आज वीडियो बना रहा हूँ। जो लोग इसको बाय करना चाहते हैं या जो इसको सेल करना चाहते हैं या जो लोग इसका पोजीशन बनाना चाहते हैं इन फ्यूचर में, वो इस वीडियो को देख सकते हैं। इसमें आपको बहुत सारी लर्निंग मिलेगी और मैंने जो वीडियोस अभी तक बनाई हैं वो काफ़ी अच्छे स्टॉक्स जो है मूवमेंट दे चुके हैं। तो ये वीडियो भी एक अच्छी हो सकती है आपके लिए, जिसमें आप बहुत कुछ चीज़ें सीख सकते हैं। तो फटाफट एक बार चलते हैं फाइनेंशियल्स की तरफ। एक बार फाइनेंशियल समझ लेते हैं। फाइनेंशियल समझ में आ जाएगा तो ये समझ में आ जाएगा जो प्राइस जस्टिफिकेशन हो रहा है मार्केट के अंदर, अभी जिस प्राइस पर वो ट्रेड कर रहा है ऑलमोस्ट एक सौ सत्ताईस रुपये के आसपास, क्या वो प्राइस ऑलमोस्ट उसको जस्टिफाई करता है कि नहीं करता है। तो फटाफट एक बार चलते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट के ऊपर। ठीक, अभी हमने screener चार्ट खोल लिया है। ठीक, तो अगर आप मार्केट कैप की बात करेंगे, देखिए चार हज़ार आठ सौ करोड़ पार का यहाँ पे मार्केट कैप है, यानी कि कंपनी एक मिड कैप कंपनी कहीं ना कहीं नजर आती है। ठीक है, कंपनी काफ़ी अच्छी है क्योंकि कंपनी जो है almost fourth largest consumer durables and electronics retailers है इंडिया की, यानी कि इंडिया की रिटेल मार्केट को बहुत अच्छे से कैप्चर कर रखा है। क्योंकि अभी आप जानते हैं इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चरिंग जो है इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट की इतनी नहीं होती है, तो अभी ज़्यादातर धंधे जो है इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड वो सिर्फ रिटेल सेक्टर में ज़्यादा है। तो जब इसने रिटेल की मार्केट को बना लिया है, क्योंकि इसके पास जो एस के यूज़ है वो छः हज़ार से ज़्यादा एस के यूज़ है। आप इसकी कंज्यूमर की बात करेंगे ड्यूरेबल्स इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांड की, वो सत्तर प्लस कैटेगरीज इसके पास आज के टाइम पे है। तो इसके बाद जो कंज्यूमर है वो बहुत बड़े हैं, ठीक है, रिटेल में इसका अच्छा खासा हाथ है। इन फ्यूचर जब इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट आ सकती है इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट के रिलेटेड, तो यानी कि ये कंपनी जो है बहुत अच्छे से ग्रो कर सकती है। और आपको पता है कि इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग यूनिट धीरे करके इनेबल्ड हो रही है, काफ़ी बाहर से मैन्युफैक्चरर्स आ रहे हैं जो इंडिया के अंदर प्लांट बना रहे हैं। तो जब इलेक्ट्रॉनिक्स की मैन्युफैक्चरिंग होगी तो ये जो कंपनी है ये काफ़ी अच्छी ग्रो कर सकती है। तो ये आपको ग्रोथ पर्सपेक्टिव से सोचना पड़ेगा, ना कि आप करंट प्राइस में आप देखेंगे और करंट में आप अगर पी और ये सब कंपेरिजन करेंगे तो आप ये जस्टिफिकेशन नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि फ्यूचरिस्टिक कंपनी मेरे हिसाब से नजर आती है। एक बार बात करते हैं इसके प्राइस की, देखिए एक सौ सत्ताईस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। आज के टाइम पे चार परसेंट ज़्यादा गिर चुका है और कल भी चार से पाँच परसेंट के आसपास मार्केट इसमें करेक्शन आया था। बुक वैल्यू की बात करेंगे, तीस रुपये का बुक वैल्यू है, ठीक है। रिटर्न ऑफ इक्विटी अगर आप देखिए तेरह परसेंट का ऑलमोस्ट इसमें रिटर्न बना है। काफ़ी अच्छा फेयर मेरे हिसाब से प्राइस है। अगर आप कंपेरिजन पी से करेंगे तो लोअर नज़र आता है, बट लेकिन हाँ मेरे को लगता है कि काफ़ी फेयर प्राइस यहाँ पर two point sorry thirteen point eight percent का निकल के आता है। एक बार प्रॉफिट एंड लॉस में देखते आते हैं।
तो प्रॉफिट लॉस में अगर आप आएंगे तो यहाँ पे देखिए आप 2020 की अगर आप देखेंगे सेल्स की तो 3000 करोड़ के आसपास की सेल्स हुई थी। अगर हम आज के टाइम पे कंपेरिजन करते हैं तो 5700 करोड़ यानी कि ऑलमोस्ट 6000 करोड़ मेरे को लगता है इस साल जो 2024 मार्च का जो भी फाइनेंशियल जो रिजल्ट आएंगे इसके, तो काफ़ी अच्छा मुझे लगता है 6000 करोड़ मार्केट यहाँ पे पार कर सकती है। टैक्स की बात करेंगे तो टैक्स कंपनी ने ऑलमोस्ट दे रही है, तो ऐसा नहीं है कि टैक्स को हटा के पैसा बना रही हो तो और प्रॉफिट यहाँ पे दिखा रही हो बुक्स में, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। कंपनी पूरी तरह से प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, बड़ी बड़ी कंपनी प्रॉफिट मेकिंग नहीं हो पाती। अगर आप पेटीएम को भी देखेंगे, नाइका को भी देखेंगे तो वो प्रॉफिट मेकिंग नहीं है, बट लेकिन हाँ ऐसी छोटी कंपनी जो है अच्छे से अपना बिजनेस को बना पाती, जैसे मार्जिन इतना ज़्यादा नहीं निकल के आता। देखिए आप, क्योंकि ये कंपनी बेसिकली मैन्युफैक्चरर से माल खरीदती है फिर अपने कंज्यूमर को बेचती है, तो इनका मार्जिन काफ़ी ज़्यादा लिमिटेड हो जाता है छः से सात परसेंट का, क्योंकि मैन्युफैक्चर जो है वही इनके प्राइस को कहीं ना कहीं लिमिट कर देता है। तो इस ऐसे बिजनेस में, रिटेल बिजनेस में मार्जिन कहीं ना कहीं कम हो जाता है। बट लेकिन हाँ इन फ्यूचर अगर कंपनी मैन्युफैक्चरिंग भी करने लग जाएगी तो मुझे लगता है मार्जिन डबल हो जाएगा, स्टॉक का प्राइस यहाँ से भी उस उस पर्टिकुलर मूवमेंट पे डबल हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी आप देखेंगे छः परसेंट का ऑलमोस्ट यहाँ पे मार्जिन है प्रोडक्ट में। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे नेट प्रॉफिट तो ऑलमोस्ट 123 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। अगर आप दो हज़ार बीस से कंपेरिजन करेंगे तो मुझे लगता है कि ये 140 करोड़ के आसपास अभी दिख रहा है फिलहाल पिछले बारह महीने का। तो यहाँ पे लगता है कि मुझे लगता है आने वाले दो तीन साल में ये डबल हो जाएगा यहाँ से, और कंपनी कंटिन्यूसली नेट प्रॉफिट बनती जा रही है। तो ये एक अच्छी चीज़ है। एक चीज़ और देख लेते हैं, रिजर्व एंड बोरिंग। मेरे हिसाब से ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आप एक बार समझने लायक है, ये चीज़ समझिए आप। देखिए 2022 में अगर आप देखेंगे यहाँ पे, ठीक है, 297 करोड़ की रिजर्व था, यहाँ पे रिजर्व आप देखेंगे 800 करोड़ का रिजर्व हो चुका है। यानी कंपनी ने जो पैसा बनाया, यानी कि इस साल जो सेल करी उससे कंपनी ने बहुत पैसा अपने खाते में जमा किया और इस पैसे को कंपनी जो है और अपने बिजनेस में इन्वेस्ट कर सकती है। कैसे इन्वेस्ट कर सकती है एक बार ये समझते हैं। देखिए बोरिंग अगर आप देखिए चौदह सौ करोड़ की यहाँ पे बोरिंग है और बोरिंग धीरे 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 करके यहाँ पे इंक्रीज हुई है। देखिए जो ये बिजनेस होता है ना रिटेल का, इसमें देखिए आप समझ समझिए कि होता क्या है। देखिए इसमें क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा टाइम आपको क्या करना पड़ता है, अपने प्रोडक्ट को क्रेडिट पे देना पड़ता है। क्रेडिट का मतलब क्या हो जाता है, फॉर एग्जांपल कि अगर आपने सौ करोड़ का माल किसी ने आपसे मांगा तो आपको हो सकता है कि पहले माल पहुंचाना पड़ जाए और आपको फिर पैसा बोले कि हाँ ठीक है मैं दो महीने बाद, तीन महीने बाद, छः महीने बाद दूंगा, ठीक है। तो ये इस बिजनेस में बहुत ज़्यादा होता है, इस वजह से इनके पास डेट जो है वो बढ़ता चला जाता है। और अब भी कंपनी ने अगर ये डेट को रिजॉल्व, इस प्रॉब्लम को पर्टिकुलर रिजॉल्व नहीं किया तो कंपनी धीरे धीरे करके बहुत ज़्यादा डेट में जा सकती है और फिर प्रॉफिट मेकिंग बना पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो कंपनी को बेसिकली मुझे कर ये करना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि प्रमोटर्स की होल्डिंग काफ़ी ज़्यादा है तो काफ़ी ज़्यादा इसमें फंडिंग की जरूरत पड़ जाएगी और जब इनके पास फंड इकट्ठा हो जाएगा तो यहाँ पे जो बोरोइंग है वो बिल्कुल कम हो जाएगी और जो रिजर्व है वो इंक्रीज हो जाएगा।
ठीक है। तो मैंने जो आपको चीज़ बताई ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये रिटेल बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा होती है और खासकर मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स के प्रोडक्ट्स जो कंपनी बेसिकली ऐसे काम करती है उनमें मैंने खासकर ही ज़्यादा देखा है, ठीक है। तो ये जो बोरिंग है ये इस टर्म्स में बोरिंग आती है, ना कि किसी और टर्म्स में आती है, ठीक है। क्योंकि आप देखेंगे कंपनी कोई मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर रही है तो कर्जे की इतनी जरूरत पड़ती नहीं है, बट लेकिन हाँ रिटेल में डेट का सॉरी क्रेडिट का थोड़ा सा ज़्यादा काम हो जाता है, क्रेडिट पर थोड़ा ज़्यादा आपको प्रोडक्ट देना पड़ जाता है, तो इस वजह से यहाँ पे बोरिंग ज़्यादा बढ़ जाती है। एसेट्स की बात करेंगे, कंपनी के पास ऑलमोस्ट चौदह सॉरी ग्यारह सौ करोड़ के आसपास के फिक्स एसेट्स हैं। इन्वेस्टमेंट कंपनी का अभी तक कोई नहीं, कुछ नहीं करी है, तो इन्वेस्टमेंट अभी यहाँ पे जीरो देखने को मिलती है। एक बार इंपॉर्टेंट फैक्टर जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न का वो समझ लेते हैं। 2022 में अगर 2023 में कंपेरिजन करेंगे प्रोमोटर्स की होल्डिंग में तो ऑलमोस्ट सेम है, बट मुझे लगता है आने वाले टाइम पर 2 से 4 परसेंट की यहाँ पे प्रोमोटर्स की होल्डिंग गिर सकती है। वो क्यों गिर सकती है एक बार वो समझ लेते हैं। देखिए एफ I C holding अगर आप बात करेंगे two point four eight percent की यहाँ पे एफ I की होल्डिंग थी 2022 में। 2023 में अगर आप बात करेंगे अभी के टाइम पे तो प्रोमोटर्स की होल्डिंग में काफ़ी इंक्रीमेंट आया है, बट लेकिन three point four eight percent क्यों कम मेरे को नजर आती है एक बार मैं आपको बताता हूँ। देखिए डी I की होल्डिंग पहले एक बार समझ लेते हैं, three seven point five percent की होल्डिंग थी बाईस में, दो हज़ार बाईस में, और दो हज़ार तेईस में अगर देखेंगे तो ऑलमोस्ट ग्यारह परसेंट की यहाँ पे डी I की होल्डिंग है। देखिए कंपनी एक प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, ठीक है, स्मॉल कैप एक मिड कैप की कंपनी है। कंपनी को अगर ग्रो करना है, लार्ज कैप तक पहुंचना है, तो कंपनी को बड़े स्केल पे पैसा उठाना पड़ेगा। और कंपनी के पास प्रमोटर्स की होल्डिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी यहाँ पे पोजीशन नजर आती है। मेरे को लगता है सेवेंटी परसेंट होती है तो सिक्सटी फाइव परसेंट से भी ज़्यादा होती है, तो मेरे को काफ़ी अच्छा लग रहा है किसी स्टॉक में। और बट लेकिन यहाँ पे आप अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट सेवेंटी एट परसेंट के पास की होल्डिंग है। तो मुझे लगता है आने वाले टाइम पे कंपनी जो है अपनी पोजीशन को डाइल्यूट कर सकती है और यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा फंड रेस कर सकती है और काफ़ी अच्छी यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट की यूनिट जो है इंडिया के अंदर बना सकती है और जो फिर अपने प्रॉफिट है धीरे धीरे करके उसको इंक्रीज़ कर सकती है। और यहाँ पे जो है कि कंपनी का मार्केट कैप भी इंक्रीज़ करेगा, स्टॉक का प्राइस भी इंक्रीज़ करेगा और जो फॉरेन इन्वेस्टर्स है और जो इंडिया के इन्वेस्टर जिन्होंने इस पर्टिकुलर कंपनी में पैसा लगाया उनका पैसा भी यहाँ पे ग्रो कर सकता है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे थोड़ी सी यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग डाइल्यूट हो सकती है इन फ्यूचर में। एक बार हम बात कर लेते हैं, यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू पर चलते हैं। तो अगर मैं आपको बताऊं कि मैंने जो पहले एक वीडियो बनाया था, एक बार मैं वीडियो की तरफ ले जाता हूँ। देखिए ये हमने वीडियो बनाया था electronic mart India share buy now stock market analysis जो भी हम करते हैं। इसमें मैंने जो करके दिखाया था, मैंने सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ पे आपको बताया था। यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा था, जिस पैटर्न को मैंने अच्छे से यहाँ पे ऑब्जर्व किया और आपके साथ डिस्कस किया। और अगर हम वीडियो में थोड़ा सा आगे जाएंगे तो मैंने आपको ऑलमोस्ट थोड़ा सा और आगे लेके जाता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखिए तो मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि एक सौ एक रुपये के आसपास जा सकता है स्टॉक का प्राइस, ठीक है। यहाँ पे अच्छी खासी मूवमेंट थी, ऑलमोस्ट मुझे लगता है बीस से बाईस परसेंट के आसपास की यहाँ पे मूवमेंट नजर आई थी। और अगर आप देखेंगे ऑलमोस्ट यहाँ पे एक बुलिश कैंडल बनी थी जिसके बेस पे हमने अब डिस्कस किया था। अट्ठाईस जून की यहाँ पे वीडियो है, आप देख सकते हैं अट्ठाईस जून की, यानी सत्ताईस को मैंने रिकॉर्ड किया होगा, तो अट्ठाईस जून पे एक बार आप चलते हैं। तो यहाँ पे एक बार मैं इसको मैक्सिमाइज कर लेता हूँ। सेम पैटर्न यहाँ पे अभी बना हुआ है जो हमने डिस्कस किया था वीडियो में।
अगर मैं यहाँ पे आऊँगा तो यहाँ पे ये है 28 जून के आसपास, ठीक है, ये 28 जून है। अगर आप नीचे देखेंगे तो 28 जून के यहाँ पे एक बार बुलिश कैंडल बनी और लगातार स्टॉक का प्राइस ऊपर चला गया। और अगर मैं ये टाइम पीरियड आपको बताऊँ कि कितना टाइम लगा यहाँ से यहाँ पहुँचने में, हमारा टारगेट अचीव होने में पर्टिकुलर इस स्टॉक में अगर देखिए 21 दिन लगे, यानी कि 20 दिन ऑलमोस्ट आप कह सकते हो, 20 दिन में आपको 24% का यहाँ पे गेन मिल गया, ठीक है। अगर जिन्होंने मेरे इस वीडियो को देखा होगा, समझा होगा, सीखा होगा, तो वो समझ गए होंगे कि हाँ, कि किस तरीके से आप जो है बिना किसी की हेल्प से एनालिसिस कर सकते हैं। आपको किसी पे डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है, आपको किसी के भरोसे पे बैठने की ज़रूरत नहीं कि कोई ट्विटर पे बताएगा तब आप बाय करोगे, कोई टेलीग्राम पे बताएगा तब बाय करोगे। जिस तरीके की मार्केट में अभी आज के टाइम पे स्कैम चल रहे हैं, मैं उसके बारे में डिस्कस नहीं करूँगा फिलहाल, बट लेकिन मैं आपको एक अवेयर करना चाहूँगा कि ऐसे लोगों से आप दूर रहिए और ऐसी वीडियोज़ को आप देख सकते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग ऐसी वीडियो जो बनाते हैं, आप उनसे देखिए, उनको सीखिए और इनसे बहुत सारी लर्निंग ले सकते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पे एक डिस्कस किया था, यहाँ पे एक पैटर्न था और पैटर्न के हिसाब से चौबीस परसेंट का गेन था। मार्केट ने ऑलमोस्ट यहाँ पे चौबीस परसेंट का गेन पे यहाँ पे ट्रिगर हुआ और यहाँ पे हमने फुल बुक कर दिया प्रॉफिट। अच्छा, अब देखिए यहाँ पे अगर अभी हम डिस्कस करेंगे कि कैसे हम बाय कर सकते हैं या फिर क्या करना चाहिए इसमें। देखिए अभी इसमें क्या है कि जैसे आपने मान लीजिए यहाँ पे सेल कर दिया, उसके बाद भी ऊपर गया, करेक्ट है, तो उसके बाद भी ऊपर गया। अच्छा, अभी हम करना क्या चाहिए? देखिए कुछ भी हो सकता है, मार्केट में नीचे भी जा सकता है, ऊपर भी जा सकता है। अगर ऊपर गया, अब हमें लग रहा है कि ठीक है यार ऊपर चला गया, अब क्या करें? अगर यहाँ पे ऊपर जाने के बाद रिटेस्ट करता इस लेवल पे, ऑलमोस्ट इस लेवल पे रिटेस्ट करता, तो हम यहाँ पे बाय कर लेते हैं। बट लेकिन मार्केट ने यहाँ पे रिटेस्ट नहीं किया। हम क्या करना है, तो हम क्या कोशिश करेंगे कि मार्केट जो है इसके बाद की जो कैंडल है, ये देखिए यहाँ पे भी मार्केट क्लोजिंग दी, इसके बाद की कैंडल ये दी। मार्केट में क्या करना है आपको, इस कैंडल के बाद मान लीजिए कोई भी कैंडल बनी है, जैसे ग्रीन बनी होती है, रेड बनी होती, अभी यहाँ पे रेड बनी है, अगर यहाँ पे कोई ग्रीन कैंडल बनी है, अगर कोई भी कैंडल इसके ऊपर क्लोजिंग देता है, यहाँ पे नीचे आने के बाद कोई भी कैंडल उसके ऊपर क्लोजिंग, तो हम यहाँ पे बाय कर लेंगे। तो नेक्स्ट अगर हम बाय करते, नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे कहीं ना कहीं हम बाय कर लेते और उसके बाद हमें को अच्छी खासी यहाँ से देखिए एक अपसाइड की रैली मिल जाती और उसमें हमारा प्रॉफिट जो अच्छा खासा बन जाता। अच्छा, अब आप देखिए कि अगर यहाँ से स्टॉक का प्राइस लगा, ठीक है भाई ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, पर लेकिन आपको निकलना कब है? अभी देखिए आप यहाँ से तो नीचे आ गया, बट आपको ये भी नहीं पता कि यार अगर मैं इस रेलवे बैठ भी गया तो एग्जिट कब करना है। देखिए एग्जिट कब करना है, जो भी कैंडल बनेगी बुलिश कैंडल, उसके नीचे जब भी आपको क्लोजिंग मिलेगी आपको निकल जाना है, ठीक है। कभी भी ये नहीं है कि आपको टॉप पे ही सेल करना है, आपको नहीं पता कहाँ पे टॉप है, आपको नहीं पता कहाँ बॉटम है मार्केट का। आप प्लीज़ ये समझ लीजिए, चार पाँच परसेंट ऊपर छोड़ दो, चार पाँच परसेंट नीचे से छोड़ दो, ठीक है, उतना प्रॉफिट भी मिल रहा है, बहुत है, ठीक है। तो अभी क्या करना है यहाँ पे, अभी देखिए इसके नीचे जो है, अगर मैं यहाँ पे एक बार आपके लिए ड्रॉ कर देता हूँ, ये क्या है, अगर मार्केट इसके नीचे कोई भी क्लोजिंग देता है हमें अगले दिन बेचना है। यहाँ पे हमें क्लोजिंग दी, हमने यहाँ पे बेच दिया, बेचने के बाद दोबारा इस लेवल पे आया, अगर इसके ऊपर यहाँ पे क्लोजिंग देता है, ग्रीन कैंडल यहाँ पे क्लोजिंग दे देता है इसके ऊपर, तो हम यहाँ पे बाय कर लेते हैं और फिर हमारा जो टारगेट होता है वो मेरे को लगता है जो मैंने अभी तक एनालिसिस कर रखी है उसमें बहुत टाइम लगता है फिलहाल, और मेरे जो एनालिसिस करी थी मैंने उसके हिसाब से ऑलमोस्ट दो सौ रुपये के आसपास का मेरे हिसाब से यहाँ पे इसमें अल्टीमेट टारगेट बन के निकल के आता है। तो मैं यहाँ पे अगर बाय करता तो मैं यहाँ पे इस तक का टारगेट का वेट करता। अभी भी मैं इस स्टॉक में ऑलरेडी इन्वॉल्व हूँ, ठीक है, और मैं और नीचे आएगा तो मैं इसको और एवरेज करूँगा। अभी आपको क्या करना है, आप वो समझ लेते हैं। देखिए अभी तक लगातार स्टॉक का प्राइस नीचे आ रहा है, ऑलमोस्ट आज के टाइम पे भी काफ़ी स्टॉक जो है चार से पाँच परसेंट का प्लस मूवमेंट दे चुके हैं, बट इस स्टॉक ने अभी तक बेरिश ही कैंडल यहाँ पे बनाई है। तो अभी मेरे को क्या लगता है कि क्या करना चाहिए, जो लोग बाय करना चाहते हैं वो क्या कर सकते हैं, इस लेवल तक का वेट कर सकते हैं। मुझे लगता है कि स्टॉक प्राइस और नीचे आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे एक डिमांड जोन क्रिएट हुआ था। यहाँ से देखिए, आप देखिए यहाँ से रिजेक्शन सब खाया था, उसके बाद यहाँ पे आया डिमांड जोन क्रिएट हुआ और लगातार स्टॉक का प्राइस ऊपर चला गया। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे आएगा सप्लाई जोन पे आ जाएगा, ऊपर से आएगा सप्लाई जोन पे, और यहाँ से फिर एक डिमांड क्रिएट होगी और फिर स्टॉक का प्राइस ऊपर जा सकता है और हमें यहाँ तक के टारगेट दे सकता है। जो लोग ने बाय कर रखा है वो होल्ड कर सकते हैं मेरे हिसाब से, और जिनको अगर बाय करना है तो वो इस लेवल पे बाय कर सकते हैं, और लेकिन अल्टीमेट टारगेट मेरे को लगता है कि यही निकल के आएगा। और अल्टीमेट टारगेट के हम परसेंटेज की बात, बात करेंगे, अगर करंट प्राइस से भी अगर परसेंटेज की बात कर लेंगे, अगर मैं यहाँ पे जाऊँ प्राइस रेंज को ले लेता हूँ और यहाँ से अगर मैं जाऊँ और अगर हम अल्टीमेट टारगेट की बात कर लेते हैं तो अल्टीमेट टारगेट मेरे हिसाब से निकल के आता है फिफ्टी सिक्स परसेंट का, और पहला टारगेट यहाँ पे निकल के आता है ये प्राइस पे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एक बार रिजेक्शन खाया तो दोबारा यहाँ पे मार्केट रिजेक्शन खा सकता है और फिर रिटेस्ट दे सकता है, यहाँ तक कि इस लेवल के आसपास का रिटेस्ट दे सकता है और फिर यहाँ से भी ऊपर जा सकता है। तो यहाँ पे दो टारगेट निकल के आते हैं, एक टारगेट निकल के आता है ये प्राइस का, ठीक है, जिसमें कि एक सौ पैंसठ रुपये के आसपास का, दूसरा टारगेट निकल के आता है उसमें दो सौ रुपये के आसपास का। तो ये है वीडियो के एनालिसिस। इस तरीके से आप एनालिसिस खुद भी कर सकते हैं, और अगर आपको कुछ भी कंफ्यूजन लग रहा है किसी और स्टॉक के अंदर तो आप कमेंट कर सकते हैं मेरे को कि यार मुझे इस वीडियो पर्टिकुलर स्टॉक पे आप वीडियो बना दीजिए सर, तो उसमें वीडियो बना देंगे। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे साथ टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, जहाँ पे मैं लेटेस्ट अपडेट देता, देता रहता हूँ स्टॉक के बारे में। Thank you, bye bye.